हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है apna study lecture YouTube channel में। तो दोस्तों एक बार फिर हाजिर हूं आपके साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर। यानी फ्रेंड्स आज इस वीडियो में बात करेंगे कि आपके ज़मीन के संबंधित यानी पेपर के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि अचल संपत्ति, जैसे कि अगर कोई प्लॉट है, कोई ज़मीन है, खेत है और आपका कोई घर है, उससे संबंधित आपके पेपर, जो ज़मीनी संबंधी पेपर हैं वो कहीं खो गए हैं। मान लीजिए जल गया हो किसी कारणवश, खो गया हो, बाढ़ में बह गया हो और मान लीजिए कि चोरी हो गया हो और आपके पास भाई पट्टीदार जो हैं वो आपके उस अचल संपत्ति का कागजात आपको नहीं दे रहे हों, तो किस तरह से आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट प्राप्त करेंगे, इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल के साथ समझाएंगे। साथ ही साथ आप खतौनी को कैसे प्राप्त कर सकते हैं, यानी आपका केवाला निकालना है तो कैसे निकाल सकते हैं। साथ ही साथ अगर इस जो कि आपकी जो ज़मीन है उससे संबंधित ऑनलाइन अगर आप कोई डॉक्यूमेंट्स निकालना चाहते हैं तो कैसे निकाल सकते हैं, इस पर हम पूरे डिटेल के साथ समझेंगे। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों तक शेयर करिएगा। आपसे एक ही रिक्वेस्ट करते हैं हर एक वीडियो में कि आपका कुछ भी नहीं जाता है, सिर्फ एक लाइक बटन आप नहीं देते हैं मुझे। मैंने लगभग 500 से ऊपर वीडियो प्रोवाइड किया है, लोगों ने देखा है बट लाइक नहीं किया है। क्या रीज़न है मैं खुद नहीं समझ पा रहा हूँ। मैं इतने लगातार मेहनत से आपको वीडियो प्रोवाइड करता हूँ, लेकिन आपकी तरफ से मुझे कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है। तो प्लीज़ अगर ये वीडियो पसंद आए, आपको जानकारी मिले तो लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों तक शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि अगर कोई भी प्रॉपर्टी है, कोई भी ज़मीन है, तो सबसे पहले आप उस ज़मीन का कागज़ रखें। अगर कागज़ नहीं है तो आप उस ज़मीन को कहीं बेच नहीं सकते हैं, उस ज़मीन पर आप कोई लोन नहीं ले सकते, ठीक है। तो आपको उस ज़मीन पे आपको कोई आ, सरकारी जो भी बेनिफिट मिलते हैं वो नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपके पास कागज़ ओरिजिनल नहीं है। आपके पास ज़मीन है, आप उसका इस्तेमाल करते हैं, आप खेती बाड़ी करते हैं, उसमें जो भी आप करते हैं वो आप बाकायदा कर रहे हैं, बशर्ते आपके पास उसका कागज़ नहीं है। तो उस कागज़ के बिना आप कोई ऐसा सरकारी काम नहीं कर सकते हैं जिससे आपको उससे जैसे कि आपको लोन करना है, लोन लेना है, आप नहीं ले पाएंगे, क्योंकि उसमें आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स बैंक में जमा करने के लिए आपके पास नहीं होगा। तो वहाँ पे इस तरह से बहुत सारे काम रुक जाते हैं, इसलिए आपको सबसे पहले आपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले सकते हैं। तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स मान लीजिए कि आपको जल गया हो, आग लगी मान लीजिए किसी आ, कहीं पे, तो आप आपके ही यहाँ तो कोई ऐसी समस्या हो जाती है, अमूमन देखा होगा आपने गाँव में, तो यहाँ पे इस तरह से कागज़ खो गया हो, जल गया हो, चोर चोरी कर ले गया हो, और वहीं पे अगर मान लीजिए कि भाई ताऊ चाचा चाची आपको ज़मीन के कागज़ ना दे रहे हों, तो इस सारी कंडीशन हो सकती हैं आपके कागज़ से संबंधित। तो यहाँ पे अगर ऐसी समस्या आती है तो सबसे पहले आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट प्राप्त करने के लिए क्या करना होगा, इसके लिए सबसे पहले आपको एफआईआर दर्ज करानी होगी। ठीक है, क्या करानी है, एफआईआर दर्ज। एफआईआर दर्ज आप स्थानीय जो कि आप स्टेशन, पुलिस स्टेशन जा सकते हैं, वहाँ से आप जिस संबंध में आपका कागज़ गायब है, जैसे कि अगर आपके यहाँ आग लगती है उसमें जल जाता है, या बाढ़ आती है उसमें बह जाता है, या आपका चोरी हो जाता है, या कहीं गिर जाता है, खो जाता है, नहीं मिलता है, या भाई चाचा ताऊ आपको कागज़ नहीं दे रहे हैं, तो इन संबंधित आपको वहाँ पे एफआईआर में ये पूरा बाकायदा लिखाना होगा कि क्या-क्या स्थिति से आपको कागज़ आपके पास नहीं है। पहली कंडीशन आपको क्या है, एफआईआर करानी है। दूसरी कंडीशन क्या होती है सरकारी कागज़ के लिए कि आप उसमें अखबार में नोटिस निकलवाएं। ठीक है, नोटिस निकलवाएं, एक मान्यता प्राप्त अखबार में आप उसका आ, जो कि पब्लिश कराएं और उसकी फोटो, उसकी कटिंग आप अपने पास रखें। ठीक है, अब उस ये सब काम करने के बाद आपको क्या करना है कि कानूनी रास्ता अपनाएं। कानूनी रास्ता का मतलब हो गया कि आपके पास एफआईआर की कॉपी होगी, आपके पास पेपर की कटिंग होगी। अब ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाके आपको अपने यानी अपने तहसील में जाना है और वहाँ पे आपको एक स्टाम्प पेपर पे ये सारा मैटर लिखवाना है। ठीक है, जिसमें आपने क्या-क्या कराया, एफआईआर की, अखबार की नोटिस का, वो आपको वहाँ पे दिखाना है और उसके बाद उसको रजिस्ट्रार ऑफिस में ले जाना है और नोटरी के साथ पास कराना होगा। ठीक है, रजिस्ट्रार, रजिस्ट्रार ऑफिस जाना है और वहाँ पे नोटरी के साथ उसको पास करवाना है। उसके बाद रजिस्ट्रार ऑफिस में उसको पास करा के उसको वहाँ पे जमा कर देना है आपके तहसील में। ठीक है, तो वहाँ से क्या होगा, आपको एक इसकी सर्टिफाइड कॉपी मिल जाएगी, जो कि आपको 10-15 दिन, 20 दिन, महीने जो भी लगेंगे, उसके लिए आपको एक शुल्क देना पड़ेगा। ठीक है, डुप्लीकेट कागज़ जो आपको मिलेगा, जिसका आप इस्तेमाल कर पाएंगे, सरकारी किसी भी दस्तावेज के तौर पर, कानूनी तौर पर मान्यता प्राप्त होगी। और एक कंडीशन और है आपके पास, मान लीजिए कि आपके पास खसरा खतौनी ये नहीं है तो ऑनलाइन भी निकल जाएगा, बशर्ते आपको खसरा नंबर या गाटा नंबर प्राप्त करना होगा। इसके लिए सबसे पहले आपको lekhpal या पटवारी से मिलना होगा। वहाँ के मिलने के बाद आप उनसे खसरा नंबर ले सकते हैं, क्योंकि उनके पास पूरी डॉक्यूमेंट्स रहती है। lekhpal या खट जो पटवारी होते हैं उनके पास आपके यहाँ लोकेशन की, आपके यहाँ के जो lekhpal या पटवारी होते हैं उनसे अगर आप मिलते हैं तो वो उनका पूरा उनके पास नक्शा होता है और उस नक्शे के थ्रू आपकी ज़मीन को बता देंगे। आपकी ज़मीन को अपना लोकेशन तो पता ही होगा कि किस एरिया में है, तो वहाँ से उनसे पूछ सकते हैं कि इसका खसरा नंबर या गाटा नंबर क्या है।
और गाटा नंबर, खसरा नंबर और नाम से आप ऑनलाइन अपने खतौनी को निकाल सकते हैं। लेकिन जो आप ऑनलाइन खतौनी निकालेंगे वो नकली खतौनी होती है, इसका इस्तेमाल आप सरकारी या किसी कानूनी दस्तावेज में इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपको तहसील में ओरिजिनल कॉपी निकलवानी होगी। ये कॉपी आप कुछ शुल्क देकर ही निकलवा पाएंगे और वो भी आप तहसीलदार के और कानूनगो के मदद से, यानी आप अपने lekhpal पटवारी से मिलकर भी इस चीज़ को कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एफआईआर करानी होगी। एफआईआर के बाद अगर आप पेपर में या अखबार में इसकी नोटिस छपवा पाते हैं, पब्लिश करा पाते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप जो कि स्टाम्प पेपर में पूरा बाकायदा सारा मैटर लिखवा सकते हैं जिसमें आपकी, जिसके थ्रू आपका ये कागज़ खो गया है, उसको लिखन, पूरा लिखने के बाद यानी नोटरी बनवाने के बाद इसको आप रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा करेंगे और उसके पंद्रह बीस दिन बाद शुल्क दे के आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे। तो इस तरह से आप अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट निकालवा सकते हैं, आपको कहीं कोई त्रुटि नहीं होने वाली है। ठीक है, तो इस तरह से आप प्राप्त कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।